हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो रिसेंटली Indian Navy ने Operation Samudra Setu II ये जो लॉन्च किया है, मेनली देखिए समुद्र सेतु टू क्या है, इसकी मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, इसको क्यों लॉन्च किया गया है। तो जाहिर सी बात है समुद्र सेतु अगर दो है तो डेफिनेटली समुद्र सेतु वन भी होगी। तो समुद्र सेतु वन के बारे में भी डिस्कस करेंगे जो Vande Bharat Mission का ही एक पार्ट है, तो Vande Bharat Mission के बारे में भी डिस्कस करेंगे। और यहाँ पे देखिए अलग-अलग जो रेस्क्यू मिशंस भारतीय गवर्नमेंट ने या फिर जो आर्म फोर्सेस ने लिए थे, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो देखिए ये आपके प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से या जी एस थ्री पेपर में भी एक जो पार्ट है इंटरनल सिक्योरिटी, तो इसके पॉइंट ऑफ व्यू के भी हिसाब से हम इसको डिस्कस करेंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, तो इस वीडियो का एंड तक बिल्कुल देखते रहिएगा। और इससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन इस तरह आपको मिलते रहे। और इस वीडियो का जो नोट है आपको हमारे वेबसाइट में मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने वेबसाइट का लिंक दे दिया है, वहां से आप उसको फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो रिसेंटली Indian Navy ने Operation Samudra Setu II ये जो है लॉन्च किया है। तो आपको पूछा जा सकता है कि समुद्र सेतु लॉन्च किसने किया है, तो डेफिनेटली समुद्र तो Indian Navy ने इसको लॉन्च किया है। तो मेन समुद्र सेतु का ऑब्जेक्टिव है कि इंडिया में अभी जो मेडिकल ऑक्सीजन की कमी हो रही है, अलग-अलग स्टेट्स में काफी सारे न्यूज़ेस आपको मिलते रहते हैं, तो इसके लिए अलग-अलग जो देश है, यूएसए हो गई, यहाँ पे, अ, फ्रांस, यूरोपियन कंट्रीज हो गई, अलग-अलग देश इंडिया को हेल्प कर रही है यहाँ पे। तो इंडियन गवर्नमेंट ने भी यहाँ पे थ्रू Indian Navy के हिसाब से ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट्स को मीट करने के लिए इंडियन नेवल शिप्स को डिप्लॉय किया है यहाँ पे, ताकि जो क्रायोजेनिक कंटेनर्स है ऑफ लिक्विड ऑक्सीजन, तो इसके बारे में भी पहले मैं डिस्कस कर चुका हूं यहाँ पे। तो उसके ऑक्सीजन के जो क्रायोजेनिक कंटेनर्स है और मेडिकल इक्विपमेंट्स जो कोविड नाइनटीन का जो सेकेंड वेव है उससे रिलेटेड यहाँ पे लाया जा रहा है, ताकि इंडिया में जो ऑक्सीजन की नीड्स है उसको पूरी की जा सके। तो देखिए यहाँ पे आईएनएस कोलकाता और आईएनएस तलवार, ये दो जो इंडियन नेवल शिप है ये बहरीन में ऑलरेडी जा चुकी है। तो ये ऑलरेडी, अ, स्टार्ट इसने किया था मुंबई से, तो लगभग 40 मीट्रिक टन ऑफ जो लिक्विड ऑक्सीजन ये मुंबई में लाएगी, ये दोनों ही नेवल शिप। Then INS Jalashwa ये बैंकॉक पहुंच चुकी है और आईएनएस ऐरावत ये सिंगापुर पहुंच चुकी है। दोनों की ही मिशन यहाँ पे सेम है, यानी कि INS Kolkata, INS Talwar, INS Jalashwa, INS Airavat, ये चार जो नेवल शिप्स निकल चुकी है ऑक्सीजन को इंडिया में लेके आने के लिए। तो ये रहा समुद्र सेतु दो का मेन ऑब्जेक्टिव।
तो नेक्स्ट हम बात करेंगे समुद्र सेतु। तो पिछले साल मई महीने में समुद्र सेतु जो है इसको लॉन्च किया गया था Indian Navy के द्वारा, लेकिन उस टाइम इसकी ऑब्जेक्टिव थोड़ी अलग थी। तो देखिए समुद्र सेतु ये जो है VandeBharat Mission का ही एक पार्ट था, जिसमें लगभग 4000 से भी ज्यादा जो भारतीय थे अलग-अलग देशों में, जैसे कि मालदीव्स हो गए, श्रीलंका, ईरान, जो वहां पे फंस गए थे, यहाँ पे इंडिया में आना था उन लोगों को लेकिन आ नहीं पा रहे थे, तो उसके लिए उनको थ्रू समुद्र सेतु से इंडिया लाया गया था। तो दो नेवल शिप्स आईएनएस जलस्व और आईएनएस मगर, ये पहले फेज में जो है मई 2020 में जब इसको शुरुआत की गई थी तो मालदीव्स गई थी पहले फेज में आईएनएस जलस्व और मगर, और बाद में इसमें अलग-अलग श्रीलंका और ईरान से भी इंडिया में जो इंडिया के जो सिटीजन्स हैं उनको लेके आए थे। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पे VandeBharat Mission. तो VandeBharat Mission इसको भी पिछले साल मई महीने में जो इसको लॉन्च किया गया था, तो इसको माना जाता है one of the biggest evacuation exercise, ताकि अलग-अलग देशों में जो भारत के लोग जो है ड्यूरिंग कोविड नाइनटीन की वजह से फंस गए थे, तो इंडिया में जो है इंडियन सिटीजन्स को लेके आने का जो मिशन वो VandeBharat Mission जो है इसको फेज मैनर में कंप्लीट की गई थी। तो अगर बात करेंगे VandeBharat Mission, इसको माना जाता है कि नाइनटीन नाइंटीज़ में जब गल्फ में जब गल्फ वॉर शुरू हो गई थी तो उस टाइम में एक लाख सतहत्तर हजार भारतीय लोगों को इवाकुएट किया गया था। तो ये VandeBharat Mission उससे भी बड़ी, यानी कि लगभग 32 लाख इन एन अप्रोक्सीमेट लोगों को जो है अलग-अलग देशों से 10 अलग-अलग फेजेस में भारत लाया गया था यहाँ पे। तो मेनली यहाँ पे उन्हीं लोगों को लाया गया था जिनकी सपोज मान लीजिए कि उस देश में एम्प्लॉयमेंट यानी कि जॉब चली गई है, वीजा के रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, तो उस लोगों को ज्यादा प्रायोरिटी दी गई थी इंडियन सिटीजन्स को, और जो भी खर्चे हुए थे उन लोगों को खुद से जो पेमेंट करना पड़ा था जो भी इंडियन सिटीजन्स इंडिया आ रहे थे। तो मेनली अगर देखेंगे एयर इंडिया, एयर इंडिया अगर देखेंगे एयर इंडिया और एयर इंडिया का जो सब्सिडरी है एयर इंडिया एक्सप्रेस, ये दोनों ने जो मिलकर लगभग 64 फ्लाइट्स जो है 12 कंट्रीज में कंप्लीट की थी भारतीय सिटीजन्स को लाने के लिए। तो अगर बात करेंगे हम अलग-अलग जो रेस्क्यू मिशंस के बारे में, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए अगर आपको मेंस में ऐसे प्रश्न पूछे जाए या फिर प्रीलिम्स में भी कभी-कभी पूछे जा सकते हैं, तो आपके पास उसको रेसिप्रोकेट करने के लिए इंफॉर्मेशन होनी बहुत जरूरी है, और अगर ऐसे इंफॉर्मेशन आप प्रोवाइड करेंगे तो डेफिनेटली आपके आंसर्स और भी मैच्योर होंगी। तो यहाँ पे देखिए इवाकुएशन फ्रॉम द गल्फ, अगर गल्फ से हम बात करेंगे तो ऑलरेडी जिसने हमने डिस्कस किया लगभग एक लाख सतहत्तर हजार लोग जो है गल्फ जो वार जो शुरू हो गई थी कुवैत में, तो वहां पे इंडियन सिविलियंस को लाए गए थे। तो काफी टाइम लग गया था यहाँ पे, तो बहुत ही बड़ा मिशन था, one of the largest mission of the world through यहाँ पे एयरलाइन से इवाकुएट किया गया था भारतीय जो सिटीजन्स को। ऑपरेशन राहत अगर बात करेंगे, इसको लॉन्च किया गया था इंडियन आर्म फोर्सेस को द्वारा। लगभग चार हजार 640 जो भारतीय सिटीजन और 960 फॉरेन सिटीजन्स को 41 कंट्रीज से जो येमेन वार हुआ था, येमेन क्राइसिस हुई थी 2015 में, वहां पे इवैक्यूएट किया गया था थ्रू ऑपरेशन राहत। ऑपरेशन मैत्री जो है इसको जो है एक रिलीफ ऑपरेशन है, इसको लॉन्च किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और इंडियन आर्म फोर्सेस के द्वारा। जब नेपाल में 2015 में अर्थक्वेक हुई थी तो उस टाइम में भारतीय काफी लोग वहां पे फंस गए थे, तो थ्रू ऑपरेशन मैत्री ये एक रिलीफ ऑपरेशन थी, भारतीय सिटीजन्स को भारत लाया गया था। ऑपरेशन सेफ होम कमिंग इसको लॉन्च किया गया था भारतीय गवर्नमेंट के द्वारा फरवरी 2011 में, जब लीबियन सिविल वॉर हो गई थी तो भारतीय जो भी सिटीजन्स थी वहां पे लीबिया से इंडिया उनको लाया गया था। ऑपरेशन सुकून की अगर बात करेंगे तो ऑपरेशन सुकून इसको कैरी किया गया था Indian Navy के द्वारा, जहां पे भारत, श्रीलंका और नेपाल के जो सिटीजन्स है उनको 2006 के जो लेबानन वार हुआ था, लेबानन वार उस टाइम में जो ऑपरेशन सुकून के द्वारा जो इंडिया, श्रीलंका और नेपाल के सिटीजन्स को इंडिया लाया गया था। तो देखिए यहाँ पे मेनली SamudraSetu2 हो गई, यहाँ पे समुद्र सेतु हो गई, VandeBharat Mission और यहाँ पे अलग-अलग रेस्क्यू मिशन, काफी अलग-अलग तरीके से आपको क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जा सकते हैं। मेन ये देखिए एक फैक्चुअल टाइप की टॉपिक्स है, यहाँ पे बहुत सारे प्रश्न यहाँ पे बन सकते हैं। इनफैक्ट अगर मेंस में भी अगर ऐसे प्रश्न लिखेंगे तो काफी अच्छे मार्क्स आपको मिल सकते हैं। तो ये था हम लोग का complete analysis regarding operation Samudra Setu. आशा करते हैं इससे आपको बहुत कुछ चीजें सीखने को मिला होगा। और ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा इसको प्लीज लाइक कीजिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए, इसको शेयर कर दीजिए, क्योंकि ऐसे वीडियो बनाने के लिए हम लोग को बहुत ज्यादा मेहनत और रिसर्च की जरूरत होती है और आप लोग का सपोर्ट हम लोग को बहुत ज्यादा इंस्पायर करता है और भी हार्डवर्क करने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही। Enjoy your Sunday, take care, thank you and जय हिंद।